Hey guys, welcome to gradeupgrade. So start करते हैं अपना जो Trigonometric Function है ये सीरीज का लास्ट वीडियो, ठीक है बच्चों। इसके बाद में मिसलेनियस एग्जांपल्स आप लोग बोलोगे कमेंट में, अगर ज्यादा कमेंट आ जाएंगे तो मिसलेनियस एग्जांपल्स के भी जो कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सम्स है वो सॉल्व कर लूंगा और एमसीक्यूज भी मैं सॉल्व कर दूंगा, ठीक है बच्चों। चलो तो अभी ये जो एक्सरसाइज है ये स्टार्ट करने से पहले ऑफ कोर्स पहली बात ये एक्सरसाइज का नाम क्या है, Inverse Trigonometric Function. तो Inverse Trigonometric Function क्या होता है वो समझेंगे, उसके बाद उसकी प्रॉपर्टीज, और अगर आपको दोनों अच्छे से आते हैं तो ये 3.1, 3.2, 3.3 में से सबसे इजी एक्सरसाइज है, मुझे सबसे इजी एक्सरसाइज लगता है, ठीक है। चलो ध्यान दो। तो सबसे पहले अपना नॉर्मल जो sine, cos, tan, cot, sec, cosec, ये जो नॉर्मल Trigonometric Function है इन सबका डोमेन। डोमेन मतलब क्या होता है, अगर आप लिखते हो साइन एक्स तो एक्स कौन सी कौन सी वैल्यू ले सकता है, साइन एक्स तो एक्स कौन सी कौन सी वैल्यू ले सकता है, तो एक्स रियल नंबर में जितने नंबर आते हैं सब ले सकते हैं। और अगर आपने साइन एक्स किया, आपने क्या किया, sine x where x is real number, where x is real number, तो इसका डोमेन रियल नंबर है, तो इसका रेंज क्या आएगा, रेंज आएगा minus one to one including minus one and one. बच्चों साइन जीरो जीरो होता है, साइन नाइनटी वन होता है, मतलब वन आया, साइन टू सेवेंटी माइनस वन आया, समझ में आ रहा है। तो माइनस वन और से वन के बीच में ही खेलता रहता है नंबर, समझ में आ रहा है। आप बोलोगे sine two seven two seven two five, वो माइनस वन से वन के बीच में आएगा। साइन का कोई भी वैल्यू बोलो वो माइनस वन से वन के बीच में आएगा। ये अपने को समझना है क्योंकि अपने को अगला जो अपना एक्सरसाइज है उसमें हेल्पफुल होगा। सिमिलरली बच्चों कॉस का भी domain same real number, range minus one to one. Tan का डोमेन क्या आता है बच्चों, टैन का डोमेन आता है r minus two n plus one by two into pi where n belongs to integer. ये सब में n belongs to integer आएगा, ये सब में n belongs to integer आएगा, मैंने लिखा नहीं बट मैं आपको बोल रहा हूं, ठीक है। अब बच्चों मुझे बताओ साइन 90 ओके वन होता है और कॉस 90 जीरो होता है, तो अगर मैं tan 90 बोलूं तो नॉट डिफाइन आएगा, tan 90 क्या आएगा, नॉट डिफाइन। अब मैं यहां पे n की जगह पे n के जगह पे जीरो पुट करता हूं तो ये क्या हो जाएगा, सिर्फ इतना, सिर्फ इतना बताओ क्या हो जाएगा, n की जगह पे जीरो पुट करूंगा तो वन बाय टू पाई, मतलब पाई बाय टू, ठीक है। वही तो हमने जस्ट बताया कि अगर आप tan 90 करोगे तो आपको आंसर कितना आएगा, नॉट डिफाइन। मतलब tan की वैल्यू, tan की वैल्यू 90 पे एग्जिस्ट नहीं करती, tan की वैल्यू 3 पाई बाई टू पे एग्जिस्ट नहीं करती। फिर अगेन समझ में आ रहा है अपना 360 प्लस 90 450 पे एग्जिस्ट नहीं करती, मतलब tan की वैल्यू यहां पे और यहां पे एग्जिस्ट नहीं करती, तो उसके डोमेन में पूरा रियल नंबर आएगा, but two n plus one by two n plus one pi by two नहीं आएगा। और टैन का जो रेंज आएगा वो रियल नंबर है। मतलब कोई बोलेगा सर टैन का वैल्यू फाइव आ सकता है, आ सकता है, सेवन आ सकता है, आ सकता है, ठीक है। रियल नंबर का मतलब यही होता है। सिमिलरली कॉट, कॉट का डोमेन आएगा आर माइनस एन पाई, जो एक्सप्लेनेशन मैंने यहां पे दिया वही एक्सप्लेनेशन यहां पे भी वैलिड है बच्चों। कॉट जीरो क्या आएगा, जीरो आएगा। कॉट पाई क्या आएगा, ये भी जीरो आएगा। देखो ना बच्चों, zero pi, one pi, two pi, समझ, सॉरी my bad, एक बार वापस से सुन लो, ठीक है बच्चों। कॉट जीरो क्या आएगा बच्चों, कॉट जीरो क्या आएगा, cos zero upon sine zero. Cos zero कितना आता है बच्चों अपना वन, और साइन जीरो आता है जीरो, मतलब नॉट डिफाइन। बोलने का मतलब क्या है कि कॉट जीरो नॉट डिफाइन है। समझ में आ रहा बच्चों? अगर आप cot 180 that is cot pi बोलोगे वो भी नॉट डिफाइन है। समझ में आ रहा है? टू पाई बोलोगे वो भी नॉट डिफाइन है, थ्री पाई बोलोगे वो भी नॉट डिफाइन है, मतलब r minus r minus n pi पे नॉट डिफाइन है, बाकी सब पे डिफाइन है, इसलिए डोमेन आ गया आर माइनस एन पाई। समझ में आ रहा है? सॉरी, एन पाई पे नॉट डिफाइन है, इसलिए उसकी वैल्यू सिर्फ आर माइनस एन पाई पे एग्जिस्ट करती है। एन पाई पे नॉट डिफाइन है तो उसकी values r minus n pi पे एग्जिस्ट करती है, तो उसका रेंज आएगा पूरा रियल नंबर। रेंज क्या आएगा? पूरा रियल नंबर। सेक, सेक जो है आपका, इसका रेंज क्या आएगा? अब आप एक्सप्लेनेशन सिमिलरली देख लेना, r minus two n plus one by two pi, cosec का आएगा आर माइनस एन पाई, इनका range r minus minus one two one, r minus minus one two, ठीक है। ये डोमेन है, ये रेंज है, ये पूरा डोमेन है, ये पूरा रेंज है। समझ में आ रहा है बच्चों? ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपने इस एक्सरसाइज में यहां से क्वेश्चन आएगा। समझ में आ रहा है बच्चों? हर का अगर आप अपना टेक्स्ट बुक देखोगे, हर का डायग्राम आपके टेक्स्ट बुक में दिया है कि साइन फंक्शन कैसे दिखेगा, साइन इनवर्स कैसा दिखता है, कॉस इनवर्स कैसा दिखता है। आप लोग चाहो तो फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग वो ग्राफ देख सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं, समझ में आ रहा है, बट इतना जरूरत नहीं, अगर ग्राफ नहीं देखा ना तो भी आपका ट्वेल्थ इजीली निकल जाएगा सिर्फ इसे फॉर्मूले से, ठीक है बच्चों। बच्चों साइन इनवर्स का डोमेन आता है माइनस वन टू वन, मतलब अगर आप कभी साइन इनवर्स एक्स बोलोगे ना तो जो एक्स होगा वो माइनस वन टू वन ही होगा, माइनस वन से इधर और वन से उधर, मतलब माइनस वन के लेफ्ट में और वन से राइट की वैल्यूज नहीं होंगे। बच्चों साइन इनवर्स का रेंज होता है माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, याद रखना। सिमिलरली कॉस इनवर्स का, ये आपको रेंज बहुत हेल्प करेगा, कभी कभी आपको प्रिंसिपल वैल्यू निकालने बोलेगा साइन इनवर्स का, और आपको अगर रेंज पता है तो आपको करेक्ट आंसर आएगा। कॉस इनवर्स का रेंज होता है minus one two one, sorry cos inverse का डोमेन होता है same minus one two one, range होता है जीरो टू फाइव, समझ में आया, zero to pi. Tan inverse का डोमेन होता है रियल नंबर, रेंज होता है minus pi by two to pi by two. Cot inverse का रेंज होता है, कॉट इनवर्स का रेंज, रेंज क्यों बोल रहा हूं मैं पागल जैसा, ठीक है। कॉट इनवर्स का डोमेन होता है अपना रियल नंबर और रेंज होता है जीरो टू पाई।
सेक इनवर्स का डोमेन होता है r minus minus one to one और उसका रेंज होता है zero to pi minus pi by two. Cosec inverse का ये डोमेन होता है और ये रेंज होता है। समझ में आ रहा है बच्चों? सुनो ध्यान से। अब आपको एक चीज बताता हूँ, ये तीन अगर आप दिमाग में और ये तीन मतलब कॉट, सेक और कोसेक को आप दिमाग में याद नहीं रखोगे तो भी चलेगा, आपको सिर्फ साइन कॉस टेन याद रखना, आपका काम बहुत आसान हो जाता है। क्योंकि अगर क्वेश्चन में कॉट इनवर्स दिया है उसको टेन इनवर्स में कन्वर्ट कर दो, सेक इनवर्स दिया है कोसेक इनवर्स में कन्वर्ट कर दो, कोसेक इनवर्स दिया है साइन इनवर्स में कन्वर्ट कर दो। कैसे, मैं प्रॉपर्टीज बता रहा हूं ना, ये रफ करूंगा फिर मैं प्रॉपर्टीज लिखूंगा। समझ में आ रहा है बच्चों? तो ये स्लाइड पे मैंने आपको एक्सप्लेन किया बस डोमेन और रेंज सबका क्या होता है। आपको बस एक से दो बार रीड करना है, अपने आप बाय हार्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है? हम लोग जब सब में यूज करेंगे ना, अपने आप बाय हार्ट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो अभी हम लोग प्रॉपर्टीज देखते हैं Inverse Trigonometric Functions का। ओके बच्चों, so properties of inverse trigonometric functions, ठीक है, properties of inverse trigonometric function मैंने कुछ ही कुछ बोर्ड पे लिखे हैं, ऐसे बहुत सारे प्रॉपर्टीज है। अगर आप लोग टेक्स्ट बुक का अपना पेज नंबर 94 से आगे देखते जाएंगे एक्सरसाइज के पहले तक, तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, बट मैंने कुछ कुछ ही लिखा है जिसका एक्सरसाइज में यूज है, बाकी मैं आपके सामने रीड करके एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, और हर एक प्रॉपर्टीज का प्रूफ भी है, प्रूफ करना नेसेसरी नहीं है, समझ में आ रहा है? ठीक है, बट चाहिए रहेगा तो बता देना, मैं बना दूंगा। अब पहला प्रॉपर्टी बच्चों देखो क्या बोला है कि sin inverse x is equals to cosec inverse one by x। मतलब अगर किसी क्वेश्चन में sin inverse x है तो आप cosec inverse one by x लिख सकते हो। कब? X जब माइनस वन से वन रहेगा और x इक्वल्स टू जीरो नहीं होना चाहिए। अगला प्रॉपर्टी, अगला प्रॉपर्टी क्या है बच्चों? Sir similarly cos inverse x sec inverse one by x के बराबर है, सेम कंडीशन x माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए और x आपका जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। इसके बाद बच्चों tan इनवर्स x ये cot inverse one by x के बराबर होता है। मतलब अगर कहीं पे आपको tan इनवर्स टू बोला है तो आप लिखोगे cot inverse one by two, okay, x is greater than zero. But अगर x लेस देन जीरो रहेगा, लेस देन जीरो मतलब नेगेटिव रहेगा, तो tan inverse minus two is equals to minus pi plus cot inverse one by x. But अपने एक्सरसाइज में ये टाइप का क्वेश्चन हार्डली है। इसके बाद बच्चों ये हो गया। अब इसके बाद अपना अगला, अगला जो जिसका बहुत यूजफुल है, बहुत यूज है इसका, sine inverse minus x, sine inverse minus x आपका क्या आएगा, माइनस साइन इनवर्स एक्स। ठीक है बच्चों, साइन इनवर्स माइनस एक्स आपका क्या आएगा, minus sine inverse x, okay. और सेम साइन इनवर्स अगर कहीं पे लिखा रहेगा sine inverse minus one by two, sine inverse minus one by two, तो आप माइनस बाहर लो और बोलोगे minus sine inverse one by two, और एक्स आपका माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए। इसके बाद बच्चों अगला प्रॉपर्टी, अगर कहीं पे कॉस इनवर्स माइनस थीटा रहेगा तो उसको आप लोग pi minus cos inverse theta लिखोगे अपने एक्सरसाइज में है इसके रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है, ध्यान से। tan इनवर्स माइनस थीटा रहेगा तो माइनस tan इनवर्स थीटा लिखो, सबका अपना अपना कंडीशन है, समझ में आ रहा है। जैसे tan वाले का कंडीशन क्या बोला है कि x belongs to real number, cos वाले का कंडीशन क्या बोला है कि x आपका माइनस वन से वन होना चाहिए। फिर इसके बाद बच्चों कोसेक इनवर्स अगर माइनस एक्स रहेगा, बट आपको मैंने पहले ही बताया साइन कॉस टेन अगर आपको आता है तो ये सब याद में रखने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी अगर कॉस इनवर्स कोसेक इनवर्स आ गया तो कोसेक इनवर्स माइनस एक्स आपका माइनस कोसेक इनवर्स एक्स आएगा और आपका modulus of x should be greater than one होना चाहिए, modulus of x greater than one. Similar condition अगर आपका सेक इनवर्स माइनस एक्स आया तो pi minus sec inverse x, cot inverse minus x आया तो आपका pi minus cot inverse x. अब बच्चों ये प्रॉपर्टी, ये भी बहुत सिंपल प्रॉपर्टी है, समझ में आ रहा है बच्चों। Sine inverse x plus cos inverse x pi by two होता है, बट कंडीशन दिया है, कंडीशन क्या है, x should lie between minus one and one. अगला कंडीशन क्या दिया, अगला फॉर्मूला क्या दिया बच्चों, अगला property tan inverse x plus cot inverse of x pi by two होता है, but x belongs to real number. समझ में आ रहा है? कंडीशन इतना याद नहीं रखोगे ट्वेल्थ के लिए तो भी चलेगा, क्योंकि हार्डली कोई क्वेश्चन इतना ट्रिकी आता है जहां तक मैंने एक्सपीरियंस किया है, बट फिर भी समझ में आ रहा है, एक बार नजर मार लेने का मतलब अगर फॉर्मूला पढ़ रहे तो साथ में कंडीशन भी पढ़ लेने का, गलती से एमसीक्यू वगैरह में पूछ लिया तो हालत खराब हो जाएगा। अगला क्या बोला बच्चों, for all x greater than equals to one, हमेशा फॉर्मूला टेक्स्ट बुक से पढ़ने का। मैंने आपको कितना भी फॉर्मूला बोर्ड पे लिखा दिया, आपको पढ़ते टाइम टेक्स्ट बुक से ही पढ़ना है। मैंने एक्सप्लेन किया ना, बट नोट्स बनाते टाइम रेफर टेक्स्ट बुक। मैं अपने ऑफलाइन बैच में भी यही बोलता हूँ, for x greater than one, greater than equals to one, sec inverse plus cosec inverse क्या आएगा बच्चों, पाई बाय टू, मतलब sine inverse cos inverse pi by two, tan inverse cot inverse pi by two, sec inverse cosec inverse pi by two. और बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसके रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन एक्सरसाइज में। अगर tan inverse x plus tan inverse y रहेगा तो उसका आंसर है tan inverse of x plus y, plus है तो न्यूमरेटर में प्लस आएगा, डिनोमिनेटर में वन माइनस एक्स वाई। एक बार फिर से tan inverse x plus tan inverse y, answer आएगा tan inverse of x plus y upon one minus x y. अगर माइनस रहेगा tan inverse x minus tan inverse y is equal to tan inverse of x minus y upon one minus x y. But ये वैलिड कब है, जब आपका x और y दोनों ग्रेटर देन जीरो है, बट अगर x and y less than zero है तो फॉर्मूला चेंज होता था बच्चों। बुक में देखो आपको फॉर्मूला दिख जाएगा, समझ में आ रहा है बच्चों। तो ये मैंने सारी प्रॉपर्टीज आपको एक्सप्लेन कर दी, एक बार फिर से मैं गो थ्रू करता हूं, अगर आपको चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लो, बट बुक में है ना, क्यों मेहनत करने का। अगर साइन इनवर्स एक्स है उसको लिखो cosec inverse one by x लिख सकते हैं, कॉस इनवर्स एक्स है उसको sec inverse one by x लिख सकते हैं, कॉट इनवर्स वन बाय x है, सॉरी tan इनवर्स एक्स है तो उसको cot inverse one by x लिख सकते हैं, tan इनवर्स एक्स को minus pi plus cot inverse x लिखेंगे, ये जब x ग्रेटर देन जीरो, ये जब x less than zero. Sine inverse minus x क्या आएगा, minus sine inverse.
Cos inverse minus x क्या आएगा? Pi minus cos inverse x. Tan inverse minus x क्या आएगा? Minus tan inverse x. Cosec inverse minus x क्या आएगा? Minus cosec inverse x. Sec inverse minus x क्या आएगा? Pi minus sec inverse x. Cot inverse minus x क्या आएगा? Pi minus cot inverse x. Same sine inverse plus cos inverse x क्या आएगा? मार्कर गिर गया। Sine inverse plus cos inverse क्या आएगा? Pi by two. Tan inverse plus cot inverse क्या आएगा? Pi by two. Sec inverse plus cosec inverse क्या आएगा? Pi by two. Tan inverse x plus tan inverse y क्या आएगा? Tan inverse of x plus y upon one minus x y. But अगर माइनस है tan inverse x minus tan inverse y क्या आएगा? Tan inverse of x minus y upon one minus x y. That's it. Properties खत्म, फॉर्मुलेस खत्म। अब एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं, बहुत सिंपल, बहुत जल्दी हो जाएगा। समझ में आ रहा है बच्चों? वीडियोस अच्छा लग रहा है तो प्लीज शेयर करते जाओ, ठीक है बच्चों? तभी स्टार्ट करते हैं अपना लास्ट एक्सरसाइज। ओके बच्चों, क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन में आपको क्या बोला है? क्वेश्चन नंबर वन में बोला है find the principal values of the following, ठीक है। Principal values of the following. छह क्वेश्चन दिए हैं, तीन लिखा है मैंने बोर्ड पे, इसको रफ करके तीन वापस से लिख दूंगा, समझ में आ रहा है? छह हो जाएगा। बहुत सिंपल एक्सरसाइज है, ठीक है। चलो साइन इनवर्स वन बाय टू, बच्चों साइन इनवर्स वन बाय टू, अरे कितना सिंपल है sine inverse of one by two, ठीक है। आप इसको किसी भी तरीके से कर सकते हो, sine inverse of one by two. अगर मैं sine inverse of one by two को एक्स लेता हूं तो वन बाय टू क्या हो जाएगा बच्चों? साइन एक्स, राइट। तो sine x is equals to one by two को आप क्या बोल सकते हो बच्चों? साइन पाई बाय सिक्स, तो एक्स क्या आ गया आपका? पाई बाय सिक्स हो गया। और ये साइन इनवर्स की वैल्यू इसके रेंज में लाई कर रही है माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, इसका मतलब सही है। समझ में आ रहा है बच्चों? अब इसके बाद नेक्स्ट कोसेक इनवर्स टू, बच्चों हम लोग अपना फॉर्मूला यूज कर सकते हैं क्या? Sine inverse one by x is equal to cosec inverse x, समझ में आ रहा है, यूज कर सकते हैं। तो कोसेक इनवर्स टू को हम लोग क्या लिख सकते हैं? साइन इनवर्स वन बाय टू। और बच्चों एक बार साइन इनवर्स वन बाय टू लिख दिया तो ये तो सर यहां से कंटिन्यूएशन हो गया ना, और साइन इनवर्स वन बाय टू में एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी पाई बाय सिक्स। I hope आप लोग को ये समझ गया रहेगा। सेम है ना, यहाँ इसके आगे तो सेम है, ठीक है, बट यस जो फॉर्मूला यूज करे वो लिखते जाना है। Tan इनवर्स माइनस वन बच्चों, tan inverse minus one, tan inverse minus one is minus tan inverse one, सही कि नहीं? राइट बच्चों? क्यों? क्योंकि सर हमने अभी जस्ट पढ़ा ना प्रॉपर्टीज में। Very good. Minus tan inverse one, tan inverse one बच्चों अगर अलग से सॉल्व करना है तो अलग से सॉल्व कर लो, एक्स ले लो, वन क्या आ जाएगा बच्चों? Tan x, right. Tan x is equals to one को लिख सकते हो टेन फोर्टी फाइव, तो एक्स आपका क्या आ जाएगा forty five, which is minus pi by four, और ये इसके रिस्पेक्टिव रेंज में लाई कर रहा है। समझ में आ रहा है बच्चों? ये हो गया अपना तीन क्वेश्चन। अभी स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। सो बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन नंबर सिक्स, बहुत सिंपल है, क्वेश्चन नंबर वन खत्म हो जाएगा, ठीक है बच्चों।
Tan inverse minus root three, sir अभी तो जस्ट किया, अभी क्या tan inverse minus root three क्या आएगा, minus tan inverse root three, right. अब tan इनवर्स रूट थ्री की वैल्यू निकालो अलग से बच्चों, tan इनवर्स रूट थ्री अगर x आएगा, फिर आप सॉल्व करोगे तो root three is equals to tan x आएगा, तो tan x is equals to root three, root three को क्या लिख सकते हैं बच्चों, pi by three, pi by three मतलब sixty, because sine sixty upon cos sixty, तो x क्या आएगा बच्चों आपका pi by three. So tan inverse x is equals to root three, तो आपका यहां पे देखो minus tan inverse root three is equals to this, अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आ जाएगा, इसका सोल्यूशन क्या आ जाएगा, tan inverse minus root three is equals to minus, but sir ये क्या है, minus pi by three. I hope सबको समझ गया रहेगा। अब ये तो बहुत सिंपल है, कैसे, sine forty five one by root two, तो sine inverse root two is one by root two is equals to x ले लो बच्चों, one by root two is equals to sine x ले लो बच्चों, तो sine x is equals to sine forty five, तो x क्या आएगा बच्चों, फोर्टी फाइव। आई होप आप लोग को समझ गया रहेगा, बहुत सिंपल है। लास्ट क्वेश्चन याद रखना, फॉर्मूला, फॉर्मूला याद रखना बच्चों, sine inverse minus x minus sine inverse x, tan inverse minus x minus tan inverse x, but tan in, cos inverse में ऐसा नहीं है बच्चों, कॉस इनवर्स माइनस एक्स का फॉर्मूला क्या है, pi minus cos inverse x, तो similarly cos inverse minus one by two क्या होगा, pi minus cos inverse one by two. अब बच्चों cos inverse one by two अलग से सॉल्व करो, वहां पे सब्स्टिट्यूट करो, और मुझे पता है कि कॉस सिक्सटी वन बाई टू होता है, कॉस सिक्सटी वन बाई टू होता है, तो मैं यहां पे pi minus pi by three लिख रहा हूं, which is three pi minus pi two pi by three. बच्चों ये भी अपने रिस्पेक्टिव रेंज में लाई कर रहा है आपका, तो लास्ट में स्टेटमेंट लिख सकते हो, तो principal solution is minus pi by three, the principal solution is pi by four, the principal solution is two pi by three. तो आपके वो रिस्पेक्टिव रेंज में लाई करना चाहिए, या जितनी भी वैल्यूज आई हैं सब इनके रिस्पेक्टिव रेंज में लाई होती है। समझ रहा बच्चों? इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर वन खत्म। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ओके बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू बहुत सिंपल है, evaluate the following. Question number two में अपने पास चार क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में अपने पास चार क्वेश्चन है, समझ में आ रहा है। एक एक क्वेश्चन अपन करेंगे, आंसर निकालेंगे, आगे बढ़ेंगे। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सिंपल क्यों है? क्योंकि सर इवैल्यूएट द फॉलोइंग बोला है। इवैल्यूएट द फॉलोइंग कैसे करेंगे, मतलब फाइंड द वैल्यू कैसे करेंगे? सर ये जो है ना, इसका वैल्यू निकालो, इसका वैल्यू निकालो, इसका वैल्यू निकालो, सब्सटीट्यूट करो, सिंप्लीफाई करो, you will get the answer. जैसे tan inverse one, tan inverse, और हाँ हम लोग ने ये सब की वैल्यूज निकालने क्वेश्चन नंबर वन में सीखा है। तो tan इनवर्स वन क्या आएगा बच्चों? tan इनवर्स वन अलग से निकालो, pi by four plus cos inverse one by two, cos sixty बच्चों Sine inverse one by two मतलब साइन थर्टी। अब इसको सॉल्व करो, समझ में आ रहा है? एक बार फिर से tan inverse one pi by four, cos inverse one by two pi by three, sine inverse one by two pi by six. अब बच्चों यहाँ पे फोर थ्री सिक्स सब ट्वेल्व के टेबल में आ रहा है, समझ में आ रहा है? तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करो थ्री पाई, इसको फोर से मल्टीप्लाई करो फोर पाई, इसको टू से मल्टीप्लाई करो टू पाई अपॉन फोर थ्री जा थ्री फोर जा सिक्स टू जा twelve. So three pi plus four pi seven pi, seven pi plus two pi nine pi, nine pi by twelve मतलब थ्री थ्री से कैंसिल कर दो, थ्री पाई बाय फोर आपका आंसर आएगा। समझ में आ रहा बच्चों? ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग लिखते हैं सेकंड क्वेश्चन बच्चों। तो आपका सेकंड क्वेश्चन क्या है? सेकंड क्वेश्चन है cos inverse one by two plus two sine inverse one by two. समझ में आ रहा है बच्चों? ठीक है, तो cos inverse one by two, same sir, cos inverse one by two कितना है? Pi by three plus two times sine inverse one by two कितना है बच्चों? Pi by six. So pi by three plus two one जा टू थ्री जा पाई बाय थ्री। तो आंसर कितना आएगा बच्चों? टू पाई बाय थ्री। कितना सिंपल है, राइट? अब इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है आपका? नेक्स्ट है आपका question number three. Question number three क्या है बच्चों? Tan inverse root three minus sec inverse minus two. देखो खुशी बर्दाश्त नहीं होती, थोड़ा सा ट्रिकी दे दिया, बट ये बहुत सिंपल है, ये बहुत सिंपल है। समझ में आ रहा है बच्चों? देखो बार बार रखने में बोर हो रहा है, ठीक है। Tan inverse of root three कैसे मिलेगा sir? Tan inverse of root three आपका पाई बाय थ्री होता है। कैसे? क्योंकि sine sixty upon cos sixty, root three by two upon one by two, two two cancel. अब इसको हम लोग अलग से सॉल्व करते हैं, फिर सब्स्टिट्यूट करते हैं, ठीक है। Sec inverse minus two, sir मुझे सेक इनवर्स माइनस टू नहीं पता, ठीक है भाई। Cos inverse minus one by two, ये तो पता है ना। कॉस इनवर्स माइनस थीटा क्या होता है? Pi minus cos inverse theta, which is pi minus cos inverse one by two, right? Pi minus cos inverse one by two. अब pi minus cos one by two thirty पे नहीं होता, सिक्सटी पे होता है, तो pi minus pi by six कितना आएगा? ओके, ए मैं सही बोल के गलत लिख रहा हूं, थर्टी पे नहीं होता, सिक्सटी पे होता है, तो pi minus pi by three क्या आएगा? टू पाई बाय थ्री। समझ में आ रहा है? तो pi by three, pi by three minus two pi by three. एक बार फिर से देख लेते हैं बच्चों, क्या कि कॉस इनवर्स माइनस थीटा, क्योंकि सेक इनवर्स माइनस टू था, मैंने प्रॉपर्टी यूज किया, cos inverse minus one by two लिख दिया, समझ में आ रहा है? तो कॉस इनवर्स माइनस थीटा को मैं pi minus cos inverse theta लिखूंगा, cos inverse one by two मतलब सिक्सटी पे होगा, pi minus pi by three which is two pi by three. I hope समझ गया रहेगा आप लोग को। अब ये कितना सिंपल है, pi by three minus two pi by three क्या आएगा बच्चों? माइनस पाई बाय थ्री। अब इसके बाद next last question, last question क्या है बच्चों?
Cosec inverse minus root two plus cot inverse root three, right बच्चों। अब cosec inverse minus root two, देखो आप लोग का जो है उसका आप लोग आंसर निकाल सकते हो। Cosec inverse minus root two, आप क्या बोलोगे सर, इसको मैं sine inverse minus one by root two बोल सकता हूँ। कॉट इनवर्स रूट थ्री को हम लोग tan inverse one by root three बोल सकते हैं, प्रॉपर्टी पता है ना। अब बच्चों ये क्या आएगा, sine inverse minus theta is minus sine inverse theta, मतलब minus sine inverse one by root two plus tan inverse one by root three minus pi by four. समझ में आ रहा है? Sine one by root two क्या आएगा आपका, पाई बाय फोर। अब ये बच्चों हमने अभी तक रूट थ्री ही देखा है, जहां जहां पे रूट थ्री आ रहा था टेन में हम वहां पे क्या लिख रहे थे, pi by three. One by root three आएगा तो क्या लिखेंगे, पाई बाय सिक्स, राइट बच्चों। दोनों भी ट्वेल्व के टेबल में आ रहा है न, मतलब फोर के टेबल में ट्वेल्व आएगा, सिक्स के टेबल में भी ट्वेल्व आएगा, तो minus three pi by twelve plus two pi by twelve, तो आंसर आएगा minus pi by twelve. That's it. समझ आ रहा बच्चों? तो ये आपने क्वेश्चन नंबर टू पूरा कंप्लीट कर दिया। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। ओके बच्चों, पे अटेंशन, क्वेश्चन नंबर थ्री। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में कितने क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर थ्री में एट क्वेश्चन है, राइट। एक एक करके अपन कर लेंगे, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सिर्फ आपको प्रिंसिपल वैल्यू निकालने आना चाहिए। L H S is equals to R H S, मैं एल एच एस यहां पे लिखूंगा, आपको लिखना है बच्चों, ठीक है। Sine inverse minus one by two, मुझे पता है साइन इनवर्स माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन इनवर्स थीटा, फिर minus three sine inverse root three by two. बच्चों minus sine inverse one by root two क्या होगा, pi by four, minus three sine inverse root three by two, root three by two मतलब रूट थ्री बाई टू मतलब साइन सिक्सटी, सिक्सटी बोले तो पाई बाई थ्री। समझ में आ रहा है बच्चों? इसके बाद यहां पे ध्यान देना, तो अभी minus three sine inverse root three by two, तो अभी minus pi by four, three three cancel, minus pi by four minus pi, ये तो minus five pi by four आ रहा है। ऐसा कैसे? एक मिनट क्वेश्चन देखने दो वापस से। सो क्वेश्चन तो सही है, okay. Minus three sine inverse root three by two is equals to minus three pi by four, okay. Question तो सही है, बट यहाँ पे एक मिनट रुक जाओ। साइन इनवर्स माइनस, ये ओल्ड टेक्स्ट बुक है ना, हाँ मैं ओल्ड टेक्स्ट बुक रेफर कर रहा हूँ। तो minus sine inverse minus one by root two minus three sine inverse root three by two minus five pi by four आ रहा है, but minus five pi by four नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो अभी हम लोग थोड़ा मॉडिफिकेशन करते हैं, देखते हैं कि क्वेश्चन क्या होता तो आंसर क्या आता, ठीक है। तो अभी अगर यहाँ पे लेट से माइनस नहीं होता, ओके, तो यहाँ पे भी माइनस नहीं होता, तो क्या minus three pi by four question three three minus three pi by four आता, तो ये होता pi by four minus three into pi by three, three three cancel, pi by four minus pi, अब देखो आ रहा है pi minus four pi by four which is minus three pi by four. बोलने का मतलब क्या है, यहाँ पे माइनस नहीं आएगा, मतलब क्वेश्चन में एक चेंज कर लो बच्चों, जिसके पास भी ओल्ड टेक्स्ट बुक है, न्यू टेक्स्ट बुक में शायद ये चेंज होगा। अगर आपका sine inverse one by root two है, minus three sine inverse root three by two और minus three pi by four है, तब जाके आपको ये आंसर आएगा। मतलब माइनस थ्री बाय फोर तभी आएगा जब आपका ये है, माइनस वन बाय रूट टू है तो यहाँ पे माइनस फाइव पाई बाय फोर आएगा। तो क्वेश्चन में एक चेंज कर लो। अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है बच्चों, देखो ध्यान से, sine inverse minus one by two plus cos inverse, offline batch में पढ़ा रहा था तभी भी यही सेम चीज हुआ था, मैंने बच्चे लोगों को बता दिया था वहां पे भी, cos inverse minus one by two. सुनो बच्चों ध्यान से, अब एलएचएस ले लो, एलएचएस आपका ये है साइन इनवर्स माइनस थीटा, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं minus sine inverse theta plus cos inverse minus theta, क्या आएगा pi minus cos inverse theta minus sine inverse one by two, sine inverse one by two बच्चों वन बाय टू बोले तो sixty plus pi minus pi minus root three by two again sixty, right. एक बार फिर से one by two sixty pi minus cos inverse root three by two again sixty, इसके बाद pi minus minus two pi by six which is six pi minus two pi by six which is four pi by six which is two pi by three. Check करते हैं वहां पे भी वही आता है क्या, तो अपना ये तो एलएचएस मिल गया है। आरएचएस क्या है बच्चों, आरएचएस है अपना cos inverse minus one by two which is pi minus cos inverse one by two pi minus pi by three. देखो बच्चों आ जाएगा आंसर, कैसे, pi by pi minus pi by three क्या आएगा, three pi minus pi by three which is two pi by three, right. तो अपना यहाँ पे क्या लिख सकते हो, L H S is equals to R H S, right बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन टू हो गया, बहुत सिंपल है, ऐसे ही सारे सम सिंपल है, समझ में आ रहा है बच्चों। इसके बाद स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। ओके बच्चों, now we are done with first and second term, now will do question number three of three. So question number three of three क्या है बच्चों, आपको क्या प्रूफ करना है, sine inverse three by five plus cos inverse twelve by thirteen is equals to sine inverse of fifty six by sixty five. ये देखो बच्चों, मैं साइन इनवर्स थ्री बाय फाइव को एक्स ले रहा हूं, तो बच्चों Sine x क्या हो जाएगा? Three by five. तो सिमिलरली अगर मुझे कॉस एक्स निकालना रहेगा तो मैं कैसे निकालूंगा? By trigonometric identity, one minus sine square x, मुझे पता है थ्री है ना, फोर बाय फाइव आएगा, थ्री फोर फाइव पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ठीक है। One minus three by five the whole square, one minus nine by twenty five, twenty five minus nine sixteen by twenty five, four by five, ठीक है। अगला बच्चों कॉस इनवर्स ट्वेल्व बाय थर्टीन को मैंने वाई ले लिया, सो कॉस वाई क्या आएगा बच्चों? Twelve by thirteen. Sine y under root of one minus cos square y, one minus twelve by thirteen the whole square, one minus one forty four by one sixty nine, one sixty nine plus one sixty nine minus one forty four, twenty five by one sixty nine, क्या आएगा बच्चों? Five by thirteen, Pythagorean triplet. Sir आप ये मस्ती मजाक क्यों कर रहे हो? क्यों कर रहा हूं बताता हूं, ठीक है बच्चों। अभी ध्यान से देखो, आपको बीच में प्रूफ में प्लस दिया है ना, ये ध्यान देना, प्लस दिया है, ठीक है। तो मैं साइन एक्स प्लस वाई करता हूं, क्या आएगा बच्चों? Sine x plus y, sine x cos y plus cos x sine y. मुझे प्रूफ में वो साइड साइन इनवर्स चाहिए ना और प्लस है, इसलिए मैंने साइन एक्स प्लस वाई ले लिया, ठीक है। अब आपको साइन एक्स, साइन एक्स आपने कितना लिखा है? Three by five. Cos y आपने कितना लिखा है? Twelve by thirteen, sixty five आ रहा है, आ रहा है, परफेक्ट। कॉस एक्स आपने कितना लिखा है? Four by five. Sine y कितना है आपका? फाइव बाय थर्टीन। देखो ना, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स प्लस फोर फाइव जा ट्वेंटी अपॉन सिक्सटी फाइव अपॉन सिक्सटी फाइव, आंसर आएगा fifty six by sixty five. So sine x plus y आपका आया fifty six by sixty five. So x plus y क्या आएगा? Sine inverse of fifty six by sixty five. समझ में आ रहा है? बट सर एक्स क्या है? एक्स क्या है? ध्यान से देखो, sine inverse of three by five, इधर देखो ना, sine inverse of three by five. Y क्या है बच्चों? ध्यान से देखो, वाई क्या है आपका? Cos inverse of twelve by thirteen is equals to sine inverse of fifty six by sixty five. That's it, हो गया ये, ये सम थर्ड वाला हो गया। अब इसके बाद करते हैं सम नंबर फोर। ओके बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन सम नंबर फोर, बहुत सिंपल क्वेश्चन है बच्चों। आपको प्रॉपर्टी याद था जो हमने किया था, sine inverse x plus cos inverse x is equals to pi by two, वही है। कैसे मैं बताता हूँ। ये थ्री बाय फाइव है ना, मैं कॉस इनवर्स थ्री बाय फाइव को एक्स ले रहा हूं, right. So cos inverse three by five को मैं एक्स ले रहा हूं, सो थ्री बाय फाइव क्या आएगा बच्चों आपका? कॉस एक्स हो जाएगा। समझ में आ रहा है? थ्री बाय फाइव क्या आएगा आपका? कॉस एक्स हो जाएगा। अब यहां से अगर मैं साइन एक्स का वैल्यू निकालू, किसका वैल्यू निकालू? साइन एक्स का वैल्यू निकालू, तो क्या आएगा? Under root of one minus one minus cos square x which is one minus cos square x है ना, मतलब, अ, थ्री बाय फाइव का whole square, one minus nine by twenty five which is twenty five minus nine, sixteen by twenty five which is four by five. आपको साइन एक्स कितना मिला, फोर बाय फाइव, ठीक है ना, ठीक है, कोई बात नहीं। तो साइन एक्स आपको फोर बाय फाइव मिला, समझ में आ रहा है बच्चों? तो यहां से आपको एक्स क्या मिल जाएगा, sine inverse of four by five. बोलने का मतलब क्या है, एक्स मेरा cos inverse of three by five और एक्स मेरा sine inverse of four by five है, सेम ही है मतलब, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो मैं यहां पे एक्स की जगह पे, मतलब ये दोनों सेम है ना, मैं यहां पे पुट कर दे रहा हूं, समझ में आ रहा है बच्चों? मतलब पुट करो sine inverse of four by five plus cos inverse of four by five, इसके जगह पे ये पुट किया ना मैंने बच्चों, तो आपका एलएचएस क्या आएगा बच्चों, ये तो फॉर्मूला है ना, sine inverse x plus cos inverse x क्या होगा, five by two, that's it. समझ में आ रहा है? एक बार फिर से बच्चों, आपने cos inverse three by five को एक्स लिया, फिर आपने बोला थ्री बाय फाइव क्या होगा कॉस एक्स, फिर आपने साइन एक्स की वैल्यू निकाली under root of one minus cos square which is आपको sixteen by twenty five which is four by five मिल गया। फिर आपने बोला सर अगर sine x four by five है तो एक्स क्या आएगा, sine inverse four by five, but sir ये तो सेम है, एक साइड सेम है तो दूसरा साइड भी सेम रहेगा। तो आप यहां पे cos inverse three by five के जगह पे, cos inverse three by five के जगह पे sine inverse four by five put कर दो। Now sine inverse x plus cos inverse x क्या हो जाएगा, पाई बाय टू। बहुत सिंपल। अब अगला सम फिफ्थ वाला बहुत सिंपल है, ध्यान से देखो सर, बहुत सिंपल, बहुत सिंपल क्यों बोल रहे हो बच्चों, अगर मैं डिफिकल्ट बोल दूंगा तो आप लोग डिमोटिवेट हो जाओगे, समझ में आ रहा है, बट असली में सिंपल है, ठीक है। क्या है question, tan inverse one by two plus tan inverse one by three. बच्चों tan inverse of x plus y, tan inverse of x plus tan inverse of y, formula क्या है, tan inverse of x plus y upon one minus x y, मतलब tan inverse of x क्या है आपका one by two plus y क्या है आपका one by three, one minus one by two into one by three is equals to tan inverse of three plus two five by six upon बच्चों थ्री टू ज़ा six, six minus one again five by six. बच्चों tan inverse of five by six upon five by six one आएगा, और सर हम लोग ना वन को लिख सकते हैं tan pi by four. Now tan inverse of tan theta मतलब थीटा, थीटा बोले तो पाई बाय फोर, वही प्रूफ करना है, देखो वही प्रूफ हो गया बच्चों। अगला सम सिक्स वाला, सिक्स वाला इतना सिंपल है ना पूछो मत, क्यों? क्योंकि sir two tan inverse one by three है ना, उसको मैं लिखता हूं tan inverse of one by three plus tan inverse of one by three. बच्चों देखो tan inverse of x plus y क्या आएगा, tan inverse of x plus tan inverse of y upon one minus X y, tan inverse of two by three upon one minus one minus क्या आएगा बच्चों, वन बाय नाइन। अब इसको सॉल्व कर लो, क्या आएगा, tan inverse of two by three, ठीक है, वन प्लस वन टू, फिर one sorry one minus one by nine, तो क्या आएगा nine minus one eight by nine. समझ में आ रहा है? अब इसको सिंप्लीफाई करो, इसको सिंप्लीफाई करो, देखो टू बाय थ्री डिवाइडेड बाय तो क्या हो जाएगा नाइन बाय एट, ठीक है। सो थ्री वन जा थ्री थ्री जा टू वन जा टू फोर जा, तो which is tan inverse of three pi three by four, जो कि हम लोग को चाहिए था, ठीक है बच्चों। अब ये दो क्वेश्चन हो गया। अब सेवेंथ एट तो जो लास्ट क्वेश्चन बचे हैं इस एक्सरसाइज के, ये भी इतना सिंपल है। क्यों? क्योंकि अगर आपको ये दिख रहा है क्या, tan inverse of cos theta plus sine theta, बच्चों अंदर tan ए प्लस बी बन जाएगा। कैसे, मैं बताता हूं। जो कुछ स्मार्ट बच्चे उन लोग ऑलरेडी समझ गए रहेंगे, जो नहीं समझे कोई बात नहीं। क्या है बच्चों, tan inverse of cos theta plus sine theta upon cos theta minus sine theta, तो क्या आएगा बच्चों, is equals to tan inverse of dividing numerator and denominator by cos theta, तो क्या आएगा one minus tan theta upon one plus tan theta. बच्चों वन को लिख दो tan pi by four minus tan theta, one minus, बच्चों tan थीटा को मैं वन इंटू tan थीटा लिखूंगा तो चलेगा, चलेगा, तो वन मतलब tan pi by four into tan theta. अब सुनो ध्यान से, tan A minus tan B, गड़बड़ किया, गड़बड़ किया, क्योंकि यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस, क्योंकि मुझे समझा है फॉर्मूले में ऊपर प्लस नीचे माइनस है, दोनों जगह माइनस मतलब गड़बड़ था, ठीक है। Tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, कौन सा फॉर्मूला है बच्चों, tan ए प्लस बी का फॉर्मूला है। Now tan inverse of tan pi by four plus theta क्या आएगा, pi by four plus theta, that's it, that's it. समझ में आ रहा है, is equals to R H S, hence proof. बच्चों last question of this exercise, finally अपना ट्रिग्नोमेट्री खत्म हो गया है, ठीक है। तो अपना लास्ट क्वेश्चन क्या है, tan inverse of, tan inverse of under root of one minus cos theta upon one plus cos theta, क्या आएगा बच्चों, tan inverse of under root of one minus cos upon one plus cos. कितना सिंपल है, वन माइनस कॉस थीटा क्या आएगा बच्चों, हाफ एंगल फॉर्मूले से two sine square theta by two, two cos square theta by two. बच्चों ध्यान से, टू टू गया, tan इनवर्स ऑफ रूट में tan square theta by two, square और रूट गया मतलब tan inverse of tan theta by two और आंसर आपका आएगा theta by two is equals to R H S, hence proof. यही चाहिए था ना, करेक्ट, समझ में आ रहा है, यही चाहिए था, करेक्ट। बच्चों इसी के साथ अपना ट्रिग्नोमेट्रिक सीरीज खत्म हो गया। मिसलेनियस बचा, अगर आपको चाहिए कमेंट सेक्शन में बोलो, सब मिसलेनियस करने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी अगर आप लोगों को चाहिए तो मैं बता दूंगा। समझ में आ रहा है बच्चों? कुछ भी डाउट है, कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन में मेंशन करो। समझ में आ रहा है बच्चों? और वीडियोस अच्छा लगा प्लीज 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 शेयर करो। वीडियोस अगर अच्छा नहीं भी लगा तो क्या क्या प्रॉब्लम आया आपको मेंशन करो। दिन भर लेक्चर लेने के बाद हम लोग रात में वीडियो शूट करते हैं कि हम लोग का दिन का स्केड्यूल ना डिस्टर्ब हो। समझ में आ रहा है? तो आपका कुछ भी फीडबैक रहेगा हम लोग ऑफकोर्स एक्सेप्ट करेंगे। वीडियोस मैक्सिमम लोगों तक शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट playlist में। Thank you for watching this video.